जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग Arc finance, जिसको ARC Finance के नाम से भी जानते हैं, इसी कंपनी को बात होगी। आज से इस कंपनी में लोअर सर्किट लगा है, अर्थात शेयर प्राइस नीचे की तरफ जाना शुरू हो गया है। ऐसे में उम्मीद करता हूँ आप में से बहुत से लोगों ने प्रॉफिट बुक कर लिया होगा, लेकिन कुछ ऐसे लोग भी होंगे जो प्रॉफिट नहीं बुक कर पाए होंगे और फंस गए होंगे। तो उन्हें अब आगे क्या करना चाहिए, इसी के बारे में इस वीडियो में बात होगी। साथ में यह भी बताऊंगा कि लोअर सर्किट कितना लंबा चलेगा। तो बिना किसी देरी के डायरेक्ट मुद्दे पर आते हैं और काम की बात शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि यह जो Arc Finance लिमिटेड कंपनी है काम क्या करती है। बिजनेस मॉडल को समझना काफ़ी जरूरी है। तो यह जो कंपनी है एनबीएफसी कंपनी है। मैं बार बार यह बात आपको बताता हूँ कि एनबीएफसी जो कंपनी है वो बैंकिंग सेक्टर की ही कंपनी होती है, अर्थात बैंक की तरह ही काम करने वाली कंपनियाँ होती हैं, लेकिन रियल में बैंक नहीं होती। साथ में Arc Finance स्टॉक और सिक्योरिटी मार्केट में trading भी करती है। अब आइए इसका फंडामेंटल देखते हैं। कंपनी का मार्केट कैप है 307 करोड़ रुपए, अर्थात मार्केट कैप के लिहाज से तो कंपनी काफ़ी बड़ी है। इसको माइक्रो स्मॉल कैप कंपनी कह सकते हैं। और शेयर प्राइस देखिए साठ रुपये अस्सी पैसा है। यह जब आज ओपन हुआ था तब सड़सठ रुपया पर ओपन हुआ था, लेकिन लोअर सर्किट लगा, पाँच परसेंट का लोअर सर्किट लगा है, जिसके चलते लुढ़क के साठ रुपये अस्सी पैसा पर आ गया है। हाई देखिए, हाई सड़सठ रुपये का लगा चुका है। कल तक इसका शेयर प्राइस और हाई दोनों सेम ही था। फिलहाल थोड़ा यहाँ समझेंगे, चौबीस दिसंबर से इसमें तेजी आना शुरू हुआ था। चौबीस दिसंबर से लगातार तेईस फरवरी तक, अर्थात दो माह तक कंपनी का शेयर प्राइस बढ़ते ही रहा। साढ़े आठ रुपया था चौबीस दिसंबर के आसपास इस कंपनी का प्राइस, मतलब साढ़े आठ रुपया से उठकर आया सड़सठ रुपया के आसपास। लगभग आठ गुना, लगभग आठ गुना यह कंपनी ने अपना प्राइस कर दिया है दो माह में। तो यहाँ पर प्रॉफिट तो ज़बरदस्त बुकिंग हुआ होगा। जिन लोगों ने नौ दस रुपये के आसपास भी खरीदा होगा या पंद्रह बीस रुपये के आसपास भी खरीदा होगा, उनको काफ़ी अच्छा खासा इसमें प्रॉफिट हो गया होगा। यहाँ देखिए, एक माह में कंपनी का रिटर्न एक सौ छिहत्तर परसेंट का है, सिर्फ एक माह में। और अगर एक साल का रिटर्न देखेंगे तो चौदह सौ बावन परसेंट का शानदार रिटर्न कंपनी ने दिया है। और मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि कंपनी आगे भी शानदार रिटर्न दे सकती है। आपको थोड़ा समय देना होगा अगर अभी आप फंस गए हैं तब। और समझिए, रेजिस्टेंस लेवल है तिरसठ रुपये पंचानवे पैसा। हालांकि इतनी जल्दी तो कंपनी का शेयर प्राइस अब ऊपर नहीं जाएगा, लेकिन कोई भी स्टॉक जब टूटता है ना तो, तो लगातार नीचे ही नहीं जाता है, थोड़ा देर नीचे आने के बाद फिर उठता है। तो उम्मीद है अगर उठता है तिरसठ रुपये के पंचानवे पैसा तक जाएगा। तो अगर आप इसमें फंस गए हैं तो जैसे शेयर प्राइस उठेगा तिरसठ रुपये के आसपास तक आएगा, आप निकलना चाहें तो बेच कर निकल सकते हैं, और अगर होल्ड करना चाहें तो इस कंपनी में आप होल्ड भी कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। सपोर्ट लेवल है चालीस रुपया, दूसरा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है पैंतीस रुपया, लेकिन पैंतीस रुपये तक नहीं आना चाहिए। आर एस आई देखिए अट्ठासी आ गया है, आर एस आई काफ़ी तेज़ी से नीचे आ रहा है। अच्छा ये होता है ना, जब कोई स्टॉक टूटने लगता है तो जितना जल्दी उसका आर एस आई कम होकर पैंतीस चालीस के आसपास आ जाए उतना अच्छा माना जाता है। तो यह जब आठ सड़सठ रुपये के आसपास हाई लगाया था उस समय इस कंपनी का आर एस आई सौ के आसपास चला गया था, लेकिन देखिए एक ही दिन में जब लोअर सर्किट लगा है आज तो आर एस आई कम होकर अट्ठासी के आसपास आ गया है। ऐसे में उम्मीद है कि कंपनी का जब इस शेयर प्राइस चालीस रुपये के आसपास तक आएगा, इसका आर एस आई भी पैंतीस चालीस के आसपास आ गया रहेगा। इसलिए शेयर प्राइस पैंतीस रुपये का, अर्थात इसका जो इसका दूसरा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है वहाँ तक नहीं आना चाहिए। फिर भी देखिए अभी आगे क्या होता है, यह तो वक्त ही बताएगा, क्योंकि मार्केट का माहौल भी ठीक नहीं है। फिलहाल हम लोग ये देखते हैं फंडामेंटली कंपनी कितना ठीक है। तो समझेंगे क्वार्टरली रिजल्ट कुछ दिन जो पहले ही इसके आए हैं, उसमें क्वार्टर टू में कंपनी का रेवेन्यू बासठ करोड़ सॉरी बाईस करोड़ छियालीस लाख का हुआ था, जो क्वार्टर थ्री में कम होकर चार करोड़ उनासी लाख का ही रह गया है। मतलब रेवेन्यू में भारी गिरावट हुआ है।
और प्रॉफिट की बात करें तो प्रॉफिट देखिए क्वार्टर टू में पंद्रह लाख का था जो बढ़कर तेईस लाख का हो गया है, और यह प्रॉफिट क्वार्टर टू क्वार्टर बढ़ते ही जा रहा है। मतलब कंपनी का रेवेन्यू भले कम हो रहा है लेकिन कंपनी का प्रॉफिट बढ़ रहा है। और अर्निंग पर शेयर भी देखिए जीरो पॉइंट जीरो तीन से बढ़कर जीरो पॉइंट जीरो पाँच हो गया है। मतलब क्वार्टरली रिजल्ट देखें तो ऐसा लगता है कि कंपनी का सेल्स ज़्यादा नहीं हो रहा है, उसके बावजूद कंपनी का प्रॉफिट और कंपनी का जो अर्निंग पर शेयर इत्यादि ये सब बढ़ रहा है। इससे मतलब कंपनी फंडामेंटली बैड नहीं है वैसे भी, लेकिन अगर क्वार्टरली रिजल्ट में हर एक चीज़ बढ़ता है तो ये अच्छा माना जाता है। इसके अलावा आप देखेंगे तो कंपनी के पास छिहत्तर लाख का रिजर्व है और रिजर्व क्वार्टर टू क्वार्टर बढ़ते जा रहा है, ये ठीक है। और डेप्ट देखिए, डेप्ट है दो करोड़ सत्तावन लाख का। कंपनी का मार्केट कैप देखेंगे तो तीन सौ सात करोड़ का है। मार्केट कैप के लिहाज से कंपनी का कर्जा कोई ज़्यादा नहीं है, लेकिन दिक्कत यह है कि यह जो कर्जा है यह क्वार्टर टू क्वार्टर बढ़ते जा रहा है, जबकि कर्जा को कंपनी को कम करना चाहिए। असेट्स देखेंगे जो कंपनी की खुद की संपत्ति होती है वह चौवन करोड़ बहत्तर लाख की है और यह साल दर साल कम होते जा रहा है। हालांकि असेट्स को भी बढ़ना चाहिए, मतलब जो चीज़ बढ़ना चाहिए वो नहीं बढ़ रहा है, जो कम होना चाहिए वो बढ़ते जा रहा है। देखिए लियाबिलिटीज़, देखिए लियाबिलिटीज़ सिर्फ तीन करोड़ छिहत्तर लाख है और अच्छी बात यह कि यह भी साल दर साल कम होते जा रहा है। यहाँ पर ये पॉइंट ठीक है कि यह कम हो रहा है। प्रमोटर्स के होल्डिंग देखेंगे, प्रमोटर्स के पास बारह पॉइंट जीरो दो प्रतिशत की हिस्सेदारी है। पेनी शेयर में ज़्यादा प्रमोटर्स की हिस्सेदारी नहीं होती, फिर भी ठीक है, बारह पॉइंट भी है, ठीक है। पब्लिक के पास सतासी पॉइंट नौ आठ प्रतिशत है, जैसा कि मैक्सिमम पेनी स्टॉक में होता है, पब्लिक के पास ही ज़्यादा हिस्सेदारी होती है, तो इसमें भी वही है। अब देखिए कोई भी स्टॉक जब अपने बहुत हद तक बढ़ जाता है, हाई लगा लेता है, दो माह तक ऊपर, तीन माह तक ऊपर की तरफ भागता रहता है, तो टूटता है, जरूर टूटता है। तो यह स्टॉक भी टूट रहा है, आज से टूटना शुरू हुआ है। तो मैक्सिमम जो अच्छे स्टॉक होते हैं बीस पच्चीस परसेंट टूटते हैं अपने हाई से, लेकिन जो पेनी स्टॉक होते हैं वो तीस से चालीस परसेंट तक टूटते हैं। तो उम्मीद है इसमें भी तीस चालीस परसेंट की गिरावट आएगी और अगर मार्केट का माहौल बहुत ज़्यादा बिगड़ा तो और ज़्यादा भी आ सकता है, कोई इसमें दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन कंपनी का बिजनेस मॉडल ठीक है, कंपनी जो काम करती है उसका ग्रोथ है भारत में। और रही बात कंपनी के फंडामेंटल फंडामेंटल की, तो फंडामेंटली भी कंपनी स्ट्रॉन्ग है, उतनी बुरी कंपनी नहीं है। अगर आपका इसमें इन्वेस्टमेंट है, आप लंबे टाइम के लिए इसमें समय देना चाहते हैं तो बेशक दे सकते हैं। तीन सौ सात करोड़ माइक्रो स्मॉल कैप की कंपनी है, इसमें समय दिया जा सकता है, आप लंबे समय तक इसमें रुक सकते हैं। और अभी जो लोग इसमें नया बाई करना चाहते हैं इस लेवल पर बाई मत कीजिए। अठासी है आर एस आई, देख रहे हैं अठासी, आर एस आई कम होने दीजिए, तीस पैंतीस चालीस के आसपास जब आर एस आई जाएगा वहाँ पर आप इसमें नया निवेश कर लीजिएगा। और अगर कोई फंस गए हैं इस पर अभी निकल नहीं पाए हैं तो मैंने बताया कि जैसे अगर आर एस आई इसका जो share price है तिरसठ के आसपास जाएगा वहाँ पर आप बेच कर निकल जाइएगा, क्योंकि अभी share price काफ़ी नीचे आएगा, बहुत नीचे आएगा, आराम से पैंतीस चालीस के आसपास तक आएगा ही आएगा। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।